सो गाइस रिसेंटली एक horizon EMU नाम का emulator लॉन्च हुआ था, जिसको बहुत सारे यूट्यूबर ने अभी तक का सबसे बेस्ट और सबसे ऑप्टिमाइज्ड विंडोज emulator बताया था। अब वो यूट्यूबर तो अपने एट जेन टू प्रोसेसर वाले हाई एंड मोबाइल में इसे ट्राई करके बेस्ट बता देते हैं, क्योंकि उनके मोबाइल में तो सारा कुछ स्मूथ चलता है। लेकिन भाई लो एंड या फिर मिड रेंज मोबाइल वालों का क्या? इसलिए गाइस आज के इस वीडियो में हम वही horizon emulator को एक लो एंड या फिर मिड रेंज मोबाइल में डाउनलोड करेंगे और उसमें पीसी के कुछ पॉपुलर गेम्स में से एक बढ़िया ओपन वर्ल्ड गेम, एक रेसिंग गेम और एक शूटिंग गेम को ट्राई करेंगे। और गाइस इसी वीडियो में horizon emulator और विनलेटर के बीच में कंपैरिजन करके इन दोनों में सबसे बेस्ट कौन सा है ये भी पता लगाएंगे। अब इसके लिए सबसे पहले तो हमें दोनों एमुलेटर्स को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसके लिए सिंपली क्रोम में जाना है और horizon emulator सर्च करना है। टॉप में हमें इसका गिटहब पेज मिल जाएगा, सिंपली इसमें क्लिक करना है और यहीं से हम emulator और इनपुट ब्रिज दोनों को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और विनलेटर का भी सेम है। तो गाइस यहाँ पर मैंने दोनों एमुलेटर्स को डाउनलोड कर चुका हूँ। सो सबसे पहले हम यहाँ पर ट्राई करेंगे horizon EMU emulator को। लेकिन गाइस उससे पहले मैं जिस मोबाइल में इसे ट्राई करने जा रहा हूँ उस मोबाइल की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस मोबाइल में स्नैपड्रैगन सिक्स एटी फाइव प्रोसेसर लगा है, छह जीबी का रैम है और सिक्सटी फोर जीबी स्टोरेज है। अब सिक्स जीबी का रैम देकर आप इसे हाई एंड मत बोलना, क्योंकि भाई रैम ही सब कुछ नहीं होता, सबसे इंपॉर्टेंट होता है प्रोसेसर और भाई मेरे मोबाइल का प्रोसेसर कमजोर है। इसलिए गाइस नॉर्मली देखे तो हम इसे मिड रेंज कह सकते हैं और अगर emulator के केस में देखे तो हम इसे लो एंड भी कह सकते हैं। तो चलो गाइस सबसे पहले अपने emulator को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर अपना ओपन भी हो चुका है। सबसे पहले यहाँ पर फाइल एक्सेस करने से परमिशन मांग रहा है तो इसे अलो कर देते हैं और अलो करते हैं यहाँ पर अपना एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। सो एप्लीकेशन ओपन होते ही हमारे सामने पूरा ब्लैंक स्क्रीन आ जाएगा, आपको कहीं पर भी क्लिक नहीं करना है। नीचे आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपली उसमें क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऊपर एक अपडेट ऑल का ऑप्शन मिलेगा, आपको उसमें क्लिक करना है। उसके बाद सारे के सारे नेसेसरी आइटम्स ऑटोमेटिकली डाउनलोड होने लग जाएंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ चीजों को मैनुअली भी डाउनलोड करना पड़ता है, वो क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर जो डाउनलोड हो रहे हैं उन्हें डाउनलोड होने देते हैं। सो गाइस यहाँ पर हमारा सारा डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। अब हमें सिंपली नीचे आना है और यहाँ पर हमें वाइन के काफी सारे वर्जन मिल जाएंगे। इनमें से आपको सबसे लेटेस्ट वाला वर्जन को डाउनलोड करना है, जैसे कि अभी का सबसे लेटेस्ट वर्जन है वाइन नाइन पॉइंट सेवन वनीला, तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। और दूसरा हमें थोड़ा सा ऊपर जाना है एंड यहाँ पर हमें स्क्रिप्ट के दो फाइल मिलेंगे, हमें दोनों को ही डाउनलोड करना पड़ता है। तो गाइस यहाँ पर सारा डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। तो अब इसका एनवायरनमेंट और एक्स इलेवन का सेटिंग कर लेते हैं। एक्स इलेवन की सेटिंग में जो भी इसका ऑफिशियल गिटहब पेज में बताया गया है वही मैं यहाँ पर अप्लाई कर रहा हूँ और आप भी वही अप्लाई करना क्योंकि वो बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए बताया गया है। और यहाँ पर स्ट्रेच टू फिट डिस्प्ले को ऑन कर देना है एंड यहाँ पर हमारा एक्स इलेवन का सारा सेटिंग कंप्लीट हो चुका है। गाइस अभी इसका एनवायरनमेंट सेटिंग को कुछ भी चेंज नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर बोल रहे हैं कि इसका डिफॉल्ट सेटिंग भी बहुत तगड़ा है, इसलिए गाइस अभी सबसे पहले हम इसका डिफॉल्ट सेटिंग में ट्राई करेंगे। उसके बाद अगर हमारा गेम नहीं चला या फिर बहुत ज्यादा लैग हुआ तो हम यहाँ पर अपना कस्टम प्रीसेट भी बनाएंगे। अब हमें सिंपली एप्लीकेशन को होम स्क्रीन में आना है और क्रिएट न्यू कंटेंट में क्लिक करना है। उसके बाद कंफर्म में क्लिक करते हैं यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर एनवायरनमेंट प्रीसेट को ग्लोबल में सेट करना है क्योंकि हमने कोई भी कस्टम प्रीसेट नहीं बनाया है। बॉक्स सिक्सटी फोर का सबसे लेटेस्ट वर्जन 26.05 या कोई दूसरा वर्जन हो तो उसे सिलेक्ट करना है। डीएक्सबी के ड्राइवर में 1.10.3 और टर्निप का भी सबसे लेटेस्ट वाला वर्जन को सिलेक्ट करना है, जैसे कि एट अभी का लेटेस्ट वर्जन है। उसके बाद वी के डी थ्री डी ड्राइवर को भी 1.12 फिक्स सिलेक्ट कर लेते हैं और बाकी के ऑप्शन में सिर्फ एक ही ऑप्शन है तो सिंपली हमें कंफर्म में क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पर हमारा emulator का सारा काम कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मेरे को अपने मोबाइल में गेम डाउनलोड करना पड़ेगा। गाइस यहाँ पर माफिया टू गेम मेरे मोबाइल में ट्रांसफर हो चुका है। तो अब यहाँ पर horizon emulator को बूट कर लेते हैं। और गाइस फर्स्ट बूट में थोड़ा बहुत टाइम लगा लेकिन फाइनली यहाँ पर अपना emulator बूट हो चुका है। अभी सिंपली डी ड्राइव में जाना है और यहाँ पर माफिया टू गेम का फोल्डर और यहाँ पर इसमें क्लिक करने के बाद भाई यहाँ पर लॉन्चर डॉट ई एक्स सी और भाई बस चल जा यार, एफ जितने भी आ जाए बस चल जा। अब बस अगर आपको याद होगा तो पिछले वाली वीडियो में मैंने mobox emulator में इस गेम को ट्राई किया था, जहाँ पर हमारा गेम तो ओपन हुआ था, गेम चल भी गया था, लेकिन भाई वहाँ पर हमारे एफ एस सात छह पाँच और आ रहे थे जो कि भाई अनप्लेबल थे, और थोड़ी थोड़ी देर के बाद हमारा गेम क्रैश हो रहा था। लेकिन जब मैंने ये horizon emulator में इस गेम को स्टार्ट किया ना भाई अपना गेम ओपन ही नहीं हो रहा। अब देखो भाई यहाँ पर मैंने इसे ओपन किया और मैंने थोड़ी देर तक वेट किया और थोड़ी देर के बाद यहाँ पर बस थोड़ा सा स्क्रीन आया, गेम ओपन होने का थोड़ा सा आ गया, एक सेकंड के लिए भी नहीं पूरा, और उसके बाद बंद हो गया। मैंने फिर से horizon emulator को रिस्टार्ट करके ट्राई किया, लेकिन भाई फिर से वही प्रॉब्लम था। गेम में क्लिक करने के थोड़ी देर बाद यहाँ पर बहुत ही कम टाइम के लिए एक लोडिंग स्क्रीन दिखता है, बस एक स्क्रीनशॉट जितना, वो एक सेकंड के लिए भी नहीं टिकता, उसके बाद आगे लोड ही नहीं होता। भाई वही गेम लैपटॉप में मजे से चल रहा है लेकिन मोबाइल में नहीं चल रहा, क्रैश हो रहा है। उसके बाद भाई मैंने सोचा कि शायद से यहाँ पर गेम ट्रांसफर होने में कुछ दिक्कत हुआ होगा इसलिए यहाँ पर ऐसा हो रहा है। उसके बाद मैंने इसे डिलीट करके फिर से ट्रांसफर किया, लेकिन भाई फिर से वही प्रॉब्लम, फिर से सेम टू सेम वही प्रॉब्लम आ रहा था, कोई भी यहाँ पर चेंज नहीं आ रहा था। अब बस कुछ भी करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था, तो भाई मैंने एक बार सोचा कि शायद से हमने जो डिफॉल्ट प्रीसेट सेट किया था ना उसकी वजह से ये हो रहा है। उसके बाद मैंने काफी देर तक यूट्यूब में सर्च करने के बाद सबसे बेस्ट सेटिंग को अप्लाई करके इसका कस्टम प्रीसेट को बनाया। कस्टम प्रीसेट बना के उसे अप्लाई करने के बाद मैंने अपना emulator को बूट किया। इतना करने के बाद मेरे को लग रहा था कि भले ही बहुत ही कम एफपीएस मिले लेकिन शायद से अब तो अपना गेम स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन भाई फिर से वही प्रॉब्लम, गेम स्टार्ट ही नहीं हो रहा, लोड ही नहीं हो रहा। उसके बाद भाई मेरा दिमाग खराब होने लगा। भाई मैंने इस गेम को mobox में चलाया था, भले ही बहुत ही कम एफपीएस मिले हो, लेकिन भाई जो mobox से बढ़िया emulator है, सबसे बढ़िया emulator है horizon emulator, उसमें तो भाई ओपन ही नहीं हो रहा। अब भाई कुछ भी करो सॉल्व नहीं हो रहा था, तो मैंने इसका जो गेम का फोल्डर है ना उसका फाइल चेकआउट करने लगा। सारे फाइल्स और फोल्डर्स बिल्कुल सही थे, लेकिन यहाँ पर मेरे को एक गलती मिला। यहाँ पर गाइस माफिया 2 को इंस्टॉल करते वक्त एनवीडिया का पी एच वाई एस एक्स नाम का एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता है। अब मैंने सोचा कि वही सॉफ्टवेयर मेरे मोबाइल में ना होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा होगा। अब वो सॉफ्टवेयर छोटा सा था, इसलिए मैंने क्रोम से उस सॉफ्टवेयर का सेटअप फाइल को मोबाइल पे ही डाउनलोड कर लिया। उसके बाद मैंने वो सेटअप फाइल को horizon emulator से रन करके ट्राई किया, लेकिन भाई जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया था, ये emulator छोटे से छोटे सॉफ्टवेयर का भी सेटअप फाइल को नहीं चला सकते। उसके बाद मैंने उसी सॉफ्टवेयर को लैपटॉप में इंस्टॉल किया और इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद जो फोल्डर बनता है ना वो सॉफ्टवेयर का, उस फोल्डर को कॉपी करके मोबाइल में ट्रांसफर किया। इतना करने के बाद मैं तो फुल कंफर्म था कि अब तो हमारा गेम चल ही जाएगा, लेकिन भाई सेम प्रॉब्लम, गेम लोड ही नहीं होता भाई। माफिया 2 आपको पता होगा एक ओपन वर्ल्ड बहुत ही बढ़िया गेम है, जो कि भाई काफी तगड़ा गेम था, लेकिन भाई क्या करे चला ही नहीं पाया मोबाइल। उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पर मोटो जीपी थ्री को ट्राई किया, जो कि काफी लो एंड गेम है और बहुत ही पुराना गेम है। जब मैंने इस गेम को ओपन किया, गेम तो प्रॉपरली ओपन हो गया, सारा कुछ लोडिंग स्क्रीन वगैरह सारा कुछ सही था, और जब ये गेम लोड हो रहा था तब तो भाई पचास साठ एफपीएस भी दिखा रहा था, लेकिन जब ये फाइनली कंप्लीट तरीके से लोड हुआ ना, उसके बाद भाई अब देखो भाई ऐसा हो ही नहीं सकता कि हमें प्रॉब्लम ना आए। भाई पूरा स्क्रीन ग्लिच करने लगा भाई, ग्राफिक क्या हो गया भाई। गेम का एफपीएस देखो चालीस पचास साठ के बीच में, और इसका विजुअल्स देखो क्या हो रहा है भाई, ये पूरा स्क्रीन क्या हो रहा है ऐसा ग्लिच। भाई थोड़ी देर के बाद तो मेरे को डर लगने लगा कि कहीं मेरा मोबाइल का स्क्रीन ही ना बिगड़ जाए। उसके बाद गाइस मैंने इस गेम को बंद कर दिया और यहाँ पर मैं ट्राई करने लगा हमारा अगला गेम जिसका नाम है स्लीपिंग डॉग्स। ये भी एक जी टी फाइव की तरह काफी बढ़िया ओपन वर्ल्ड गेम है, और अगर मेरा मोबाइल इस गेम को चला लेता है ना तो फिर तो भाई मजा ही मजा है। तो जब मैंने इस गेम को अपने लैपटॉप से मोबाइल में ट्रांसफर करके ओपन किया तो भाई ये गेम तो ओपन ही नहीं हुआ। उसके बाद मैंने काफी देर तक इसे ऐसे ही ओपन करके छोड़ दिया, ये सोच के कि शायद से ये ओपन होने में ज्यादा टाइम ले रहा होगा। लेकिन जितना भी ट्राई करने के बाद भी ये गेम ओपन नहीं हुआ। मैंने emulator को रिस्टार्ट करके ट्राई किया, मोबाइल को रिस्टार्ट करके ट्राई किया, लेकिन कुछ भी करो ये गेम ओपन ही नहीं हुआ। उसके बाद मैंने यहाँ पर अगला गेम को ट्राई किया जिसका नाम है बर्नआउट पैराडाइज। ये गेम एक छोटा सा और काफी बढ़िया गेम है। जब मैंने इसे अपने लैपटॉप में ट्राई किया तो इसके ग्राफिक्स मेरे को काफी पसंद आए। उसके बाद मैंने अपने मोबाइल में इसे ट्रांसफर करके इसे ओपन किया। जब मैंने इस गेम को ओपन किया ना तो भाई अपना गेम स्टार्ट हो गया, लोडिंग स्क्रीन आ गया। अब ये देखने के बाद मैं इतना ज्यादा खुश हो गया था कि भाई मैं क्या बताऊं, भाई मजा आ गया था। लेकिन गाइस मेरी ये खुशी ज्यादा देर तक नहीं टिक पाई क्योंकि भाई गेम लोडिंग में ही अटक गया। लगभग दस पंद्रह मिनट तक मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया, दो तीन बार इसे रिस्टार्ट किया, लेकिन भाई लोडिंग में जाता है और लोडिंग के आगे बढ़ता ही नहीं है। अब इस गेम ने भी मेरा काफी देर तक दिमाग खराब किया, लेकिन ये भी नहीं चला। सो गाइस मैंने यहाँ पर टोटल चार गेम्स को ट्राई किया, लेकिन गाइस चार गेम्स में से एक भी गेम भी ढंग से नहीं चला। और गाइस ये गेम्स मैंने कहीं से भी रैंडमली उठा के ट्राई नहीं किया हूँ। आज मैंने जितने भी गेम्स ट्राई किया हूँ ना, ये वो गेम्स है जिनके बारे में यूट्यूब में बता जा रहा है कि ये गेम्स स्नैपड्रैगन सिक्स एटी से ऊपर के प्रोसेसर में आराम से चल जाएंगे। लेकिन भाई मेरे मोबाइल में तो स्नैपड्रैगन सिक्स एटी फाइव है, फिर भी एक भी गेम भी ढंग से नहीं चला। ढंग से क्या बोले भाई, गेम्स तो चले ही नहीं, सिर्फ एक ही तो गेम चला था। उसके बाद गाइस मैंने यूट्यूब में गेम नॉट ओपनिंग या फिर क्रैश के प्रॉब्लम के सोल्यूशन के ऊपर वीडियो ढूंढा। वहाँ पर horizon emulator के ऊपर तो वीडियोस अवेलेबल नहीं थे, लेकिन मेरे को mobox के ऊपर कुछ वीडियो मिल गए। वहाँ पर भी वही बोल रहे थे कि भाई टर्निप का नया वर्जन डाउनलोड करो, डीएक्सवीके का न्यू डाउनलोड करो, न्यू वाइन वगैरह, भाई वही सब कुछ बेसिक चीज बता रहे थे जो हमने पहले कर रखा है। और मेरे को एक चीज नया पता चला कि टास्क मैनेजर में जाकर सर्विसेज को ऑफ करने के बाद हमारा परफॉर्मेंस थोड़ा सा बढ़ जाता है। उसके बाद मैंने सर्विसेज को ऑफ किया और फिर से मैंने स्लीपिंग डॉग्स और बर्नआउट पैराडाइज को ट्राई किया, लेकिन भाई कुछ भी डिफरेंस नहीं था, सारा कुछ सेम था। तो गाइस horizon emulator में अपना आधा दिमाग खराब करने के बाद अब बचा कुचा दिमाग जो था उसे भी खराब करने के लिए मैं चला गया विनलेटर के ऊपर। वहां पर भी मैंने वो सारे के सारे गेम्स को ट्राई किया जो मैंने horizon emulator में ट्राई किया हूँ, वो भी विनलेटर में सबसे बेस्ट सेटिंग लगाने के बाद। और रिजल्ट क्या हुआ, माफिया टू में बिल्कुल सेम प्रॉब्लम जो कि horizon में था, सेम टू सेम वही प्रॉब्लम आया, बिल्कुल सेम प्रॉब्लम। मोटो जीपी थ्री में भी बिल्कुल ही सेम प्रॉब्लम आया था, लेकिन भाई यहाँ पर तो और भी ज्यादा हो रहा था वो ग्लिच। भाई horizon में तो कभी कभी वो ग्लिच थोड़ा सा सॉल्व हो रहा था, लेकिन भाई विनलेटर में तो और भी ज्यादा आ रहा था। उसके बाद मैंने स्लीपिंग डॉग्स ट्राई किया और स्लीपिंग डॉग्स में भी बिल्कुल सेम प्रॉब्लम, ओपन ही नहीं हुआ। और जब मैंने हमारा लास्ट गेम बर्नआउट पैराडाइज को ट्राई किया, वो गेम तो गाइस horizon emulator में ओपन तो हुआ था, लेकिन लोडिंग से आगे नहीं बढ़ रहा था। लेकिन भाई विनलेटर में तो ओपन ही नहीं हुआ। यहाँ पर एक अजीब सा सीपीयू एरर आ रहा था। तो गाइस अगर horizon और विनलेटर emulator की कंपैरिजन करें तो यहाँ पर horizon emulator विनलेटर से थोड़ा सा बेहतर है। इसका रीजन तो आपको वीडियो में पता चल ही गया होगा। और अगर offline emulators की रियलिटी के ऊपर बात करें तो अगर आपके पास स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट से कम का प्रोसेसर हो तो आप offline emulator को यूज ना करो तो सबसे बेस्ट है। और गाइस मैंने ऑनलाइन और offline emulators के कंपैरिजन के ऊपर एक डिटेल वीडियो बना के चैनल पे अपलोड किया हूँ। अगर आप ऑनलाइन और offline emulators के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में जानना चाहते हो तो आपको स्क्रीन पर एक वीडियो दिख रहा होगा। बाकी आपको सारा कुछ पता चल चुका होगा कि अगर horizon emulator का लो एंड या फिर मिड रेंज मोबाइल में परफॉर्मेंस कैसा आता है। गाइस वीडियो काफी मजेदार है, जल्दी से वीडियो पे क्लिक करके देखो। मैं आपसे मिलता हूँ उसी वीडियो पर। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching, bye bye.